Hello everyone, this is Faisal Saeed here with another mobile review from mashtechinsights। और आज मैं जिस फ़ोन का रिव्यू करूंगा वो है Vivo Y53s। ये smartphone Pakistan में 40,000 की प्राइस टैग के साथ आता है। इसकी प्राइस रेंज के हिसाब से इस हैंडसेट में बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो कि इसके कंपेटिटर्स के हिसाब से बहुत कम हैं। तो आज के इस रिव्यू में मैं आपको बताऊंगा कि कौन से फीचर्स ऐसे हैं जो कि इस मोबाइल में होने चाहिए थे और कौन से फीचर्स ऐसे हैं जो इसके जो इसके प्राइस टैग के हिसाब से काफ़ी बेहतर हैं। So let's start with the review. सबसे पहले बात करेंगे Vivo Y53s की डिस्प्ले परफॉर्मेंस की। ये हैंडसेट 6.58 इंचेस की IPS LCD display के साथ आता है और इसकी resolution 1080 बाय 2400 pixels है। दो Y53s की स्क्रीन क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, लेकिन इसमें ना आपको refresh rate मिलता है और ना ही Amoled display. अगर इसकी प्राइस रेंज को देखें तो 40,000 में मिनिमम भी इसमें 90 हर्ट्ज़ का refresh rate होना चाहिए था। और इसके अलावा अगर अब इवन 30,000 की रेंज में भी आपको Amoled display मिल जाती है जो कि इसमें नहीं है। अगर सिंपल वीडियो क्वालिटी की बात करें या मूवी वाचिंग एक्सपीरियंस की बात करें तो इसकी IPS LCD display की परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है और वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा क्लियर आती है। लेकिन नॉर्मल यूजेज या सोशल मीडिया browsing में इसकी परफॉर्मेंस refresh rate ना होने की वजह से स्मूथ बिल्कुल नहीं आती। आपको इससे कम प्राइस रेंज में Redmi, Realme और Oppo के काफ़ी हैंडसेट्स ऐसे मिल जाएंगे जिन, जिनकी डिस्प्ले परफॉर्मेंस इससे काफ़ी बेहतर है। अब बात करते हैं इसके कैमरा परफॉर्मेंस की। Vivo Y53s के फ्रंट साइड पे आपको 16 मेगापिक्सल का selfie camera मिलता है और इसके बैक साइड पे आपको triple camera setup में 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस और 2 मेगापिक्सल का depth sensor मिलता है। इस हैंडसेट का एक और ड्रॉबैक ये है कि इसमें आपको अल्ट्रा वाइड लेंस नहीं मिलता। कैमरा परफॉर्मेंस की बात करें तो इसकी परफॉर्मेंस अबव एवरेज है। 64 मेगापिक्सल लेंस के साथ आपको डे लाइट में बहुत अच्छे शॉट्स मिल जाते हैं और portrait मोड में edge-detection भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। इवन नाइट लाइट में आपको portrait shots काफ़ी अच्छे मिलते हैं। अब अगर low-light conditions की बात करें तो उसमें इसकी कैमरा परफॉर्मेंस जो है वो काफ़ी हद तक गिर जाती है। इसके इन इंडोर शॉट्स नॉर्मल लाइट में बेहतर आते हैं, लेकिन आप अगर आउटडोर शॉट्स की बात करें तो उसमें लाइट कम होने की वजह से पिक्चर क्वालिटी काफ़ी डार्क आती है, जिसकी वजह से पिक्चर्स की ओवरऑल क्वालिटी ख़राब हो जाती है। इस हैंडसेट में आपको 1080p तक वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन मिलता है और उसमें आपको इमेज स्टेबलाइजेशन का ऑप्शन भी मिलेगा। अगर selfie camera की बात करें तो उसकी pictures quality day light condition में काफ़ी बेहतर है और portrait shots की edge-detection भी काफ़ी अच्छी है, लेकिन similar to back camera low light conditions में थोड़ी परफॉर्मेंस डाउन हो जाती है, लेकिन अगर लाइट कंडीशंस बेहतर हैं तो सेल्फीज काफ़ी अच्छी आती हैं। अब अगर बात करें इसके प्रोसेसर और gaming परफॉर्मेंस की तो Vivo Y53s में आपको 8GB RAM मिलती है जो कि आप 3GB तक एक्सटेंड भी कर सकते हैं और स्टोरेज स्पेस इसमें 128GB मिलती है। इसके अलावा आपको Y53s में Mediatek Helio G80 की chipset मिलती है इस हैंडसेट की गेमिंग परफॉर्मेंस बिलो एवरेज है। अगर आप कॉल ऑफ ड्यूटी के फ़ैन हैं तो वो इस मोबाइल में सिर्फ मीडियम ग्राफिक्स में चलेगी, क्योंकि इससे हाई ग्राफिक्स को सिलेक्ट करने का ऑप्शन आपको नहीं मिलता। और अगर आप बाकी गेम्स की बात करें तो पबजी में आपको हायर सेटिंग्स मिल जाएंगी, लेकिन उसमें गेमिंग परफॉर्मेंस कोई खास अच्छी नहीं आती और मीडियम टू लो ग्राफिक्स होने की वजह से गेमिंग के बीच में स्क्रीन परफॉर्मेंस भी खास अच्छी नहीं है। गेमिंग परफॉर्मेंस के लिहाज से ये हैंडसेट बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि इससे कम प्राइस रेंज में आपको काफ़ी हैंडसेट्स ऐसे मिल जाते हैं जिनकी चिपसेट्स भी बेहतर हैं और उनकी गेमिंग परफॉर्मेंस भी। इवन Realme C15 जो pakistan में 25,000 की रेंज में अवेलेबल है, उसकी गेमिंग परफॉर्मेंस भी मुझे इससे ज़्यादा बेहतर लगी। उसके अलावा Redmi Note 9, 9 Pro, 9S भी गेमिंग के लिहाज से इससे बहुत ज़्यादा बेहतर हैं और वो आपको 30 से 40,000 की रेंज में मिल जाते हैं। अब बात करते हैं इसकी बैटरी परफॉर्मेंस की। इस मोबाइल का सबसे हाईलाइटिंग फीचर इसकी बैटरी और इसकी फास्ट चार्जिंग है। Y53s 5000 mAh की बैटरी के साथ आता है और इसके साथ आपको 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग ब्रिक भी मिलती है। आपको इसमें एक दिन का बैटरी बैकअप इजीली मिल जाता है। ओवरऑल अगर Y53s की फीचर्स की बात करें और उनकी परफॉर्मेंस की बात करें तो इसकी प्राइस रेंज के हिसाब से ये मोबाइल मेरी ओपिनियन में बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि सिर्फ बैटरी और कैमरा के लिए आपको 40,000 रुपीज़ खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। आपको इससे कम प्राइस रेंज में काफ़ी smartphones मिल जाते हैं जिनमें इससे अच्छे फीचर्स मौजूद हैं। फॉर एग्जांपल Realme Narzo 30 की गेमिंग परफॉर्मेंस और उसकी बैटरी और उसकी डिस्प्ले Y53s से बहुत ज़्यादा बेहतर है और वो आपको 30,000 रुपीज़ में मिल जाता है। तो ये था गाइस आज का review. I hope you will like it. To watch more videos like this keep watching our channel. अल्लाह हाफिज़।